आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं खुरमा। मैंने एक कटोरी मैदा लिया है और इसमें मोयन के लिए मैंने घी डाला है। आप तेल या बटर भी डाल सकते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसमें इतना मोयन देना है कि जब हम आटे को मुट्ठी में बांधें तो बनना चाहिए इस तरह। फिर इसमें मैंने थोड़ा सा सौंफ डाला है और हल्के गर्म पानी से हम आटा लगा लेंगे। हमें इसका आटा ना तो बहुत हार्ड लगाना है, ना तो बहुत सॉफ्ट लगाना है, सेमी सॉफ्ट लगाना है। जब आटा लग जाए तो एक गीले कॉटन के कपड़े से हम इसे ढक के बीस मिनट के लिए रख देंगे। आप इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। जब हमें बनाना हो तो हम इसे एक बार फिर से अच्छे से मसल लेंगे और आटे में से छोटी छोटी लोया लेकर इस तरह से बेल लेंगे। हमें इसे बहुत पतला नहीं बेलना है और फिर हम इसे स्क्वायर शेप में काट लेंगे। पहले हम थोड़ा सा इसी तरह बना के रख लेंगे, उसके बाद फ्राई करेंगे। तेल गर्म होने के लिए रख दें। तेल को एक बार चेक कर लें, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। फिर डालेंगे और इसे हिलाएंगे तो ये अपने आप सारे अलग हो जाएंगे। जब ये एक बार फ्राई होके ऊपर आ जाएं तो गैस का फ्लेम लो कर दें और इन्हें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। ये देखिए, ये हो चुका है। इसी तरह हम सारा फ्राई कर लेंगे। अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। मैंने एक कटोरी मैदा लिया था, उसके लिए मैंने एक कटोरी चीनी लिया है और आधा कटोरी पानी। चीनी गलने तक हम पकाएंगे। जब चीनी गल जाए तो हम इसे फुल फ्लेम पे चार मिनट के लिए पका लेंगे। कढ़ाई में इस तरह सफ़ेद सफ़ेद जब दिखने लगे तब हम इसमें जो फ्राई किए हैं उसे डाल देंगे। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे कंटिन्यू इसी तरह चलाते रहेंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा चीनी अपने आप इस पर जम जाएगी। इसे बनाना बहुत आसान है, आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। जैसे जैसे चीनी ठंडी हो रही है वो जमती जा रही है। बस ये हो चुका है। जब ये ठंडा हो जाए तो आप एक टाइट जार में डाल के बंद करके रख दें।